So welcome students of class 10th, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल एग्जाम हट पर। और आज हम आपके लिए लाए हैं आपके टर्म टू सिविक्स का lesson political parties, राजनीतिक दल। तो बस फटाक से अपनी कॉपी किताब लेके तैयार हो जाइए। और ये जो स्लाइड्स है वो आपके notes हैं, इन notes को अगर आप नोट कर लेंगे तो आपको कुछ और इधर उधर से नोट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी और आपकी जो फिक्र नोट है वो फिक्र नोट हो जाएगी। सो, चलिए बिना कोई देर किए शुरुआत करते हैं आपके लिए आपका चैप्टर political parties, राजनीतिक दल। और उससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार फिर से इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए सेशन को, ताकि मेरा कॉन्फिडेंस और बढ़े और मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा तो आप लोगों के लिए मेरा प्यार जो है, मेरी नॉलेज जो है, मेरा जो ज्ञान है या मेरी जितनी भी अंडरस्टैंडिंग है वो और ज्यादा बढ़ जाएगी। चलिए शुरुआत करते हैं lesson political parties. तो इस चैप्टर की शुरुआत होती है कि राजनीतिक दल क्या है, what is a political party. आप लोग भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस, न जाने कितने नाम सुने होंगे। तो आज इन्हीं सभी कंसेप्ट को हम जो है डीपली है स्टडी करने वाले हैं। So political party is a group of people who come together to contest election. राजनीतिक दल लोगों का एक वो समूह होता है जो इकट्ठे होते हैं चुनाव में प्रतिस्पर्धा करने के लिए, इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने के लिए और सरकार बनाने के लिए। क्योंकि हर political party होती है उसका मेन एम जो होता है वो क्या होता है, गवर्नमेंट को फॉर्म करना होता है इलेक्शन के अंदर पार्टिसिपेट करके। ये सभी जो होते हैं वो कुछ पॉलिसीज पे, एक political party के जितने भी बंदे होते हैं वो सारे एक सिंगल पॉलिसी पे या कुछ पॉलिसीज पे क्या होते हैं, एग्री होते हैं। जैसे कि, अ, बीजेपी के जितने भी मेंबर्स हैं, जितने भी लोग हैं, वो सारे के सारे पर्टिकुलर उनकी जो आइडियोलॉजी है उसके ऊपर क्या रहेंगे, एग्री रहेंगे। और इनके जो मेन एम होता है कि क्या करना, सोसाइटी का जो व्यू होता है उसको क्या करना, प्रमोट करना। सो पार्टी जो है वो सोसाइटी में एक डिवीजन को भी शो करती है। आप देखते हैं जैसे कि भी जब भी चुनाव आते हैं तो कोई आधे जो है वो इस पार्टी की तरफ हो जाते हैं, आधे उस पार्टी की तरफ होते हैं। तो एक political party जो होती है वो सोसाइटी के डिवीजन को भी क्या करती है, शो करती है। तो एक political party जो होती है वो तीन चीजों से बनती है, तीन जो है कंपोनेंट है एक political party के। सबसे पहले the leader. हर एक political party का एक जो है मेन जो है मुखिया क्या होगा, लीडर होगा। उसके बाद उस लीडर के साथ दो नंबर पे कौन होंगे, वो जो उसके साथ एक्टिवली क्या करते हैं, काम करते हैं। political party में जो, अ, डे टू डे हमेशा साथ रह के काम करते हैं वो क्या कहलाते हैं, आपके एक्टिव मेंबर्स कहलाते हैं। और तीसरे हम, आप फॉलोवर्स जो पॉलिटिकल पार्टीज़ को, राजनीतिक दलों को क्या करते हैं, फॉलो करते हैं। अपनी क्लास में अपने आसपास ही पूछेंगे ना आप कि तुम लोग कौन सी पॉलिटिकल पार्टी को वोट देते हो या किसको मानते हो, तो आपको सबके व्यूज़ क्या चल जाएँगे, पता चल जाएँगे। तो एक पॉलिटिकल पार्टी के तीन कंपोनेंट होते हैं। उसके बाद अगला जो सवाल बनता है आपका, मैंने फिर से कह रहा हूँ आपसे कि आपके notes हैं, इन्हें आप नोट कर लेंगे तो आप इस पे जो भी क्वेश्चन बनता है वो इजीली कर सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन बनता है कि what are the functions of a political party, एक राजनीतिक दल जो होता है वो क्या क्या काम करता है। सो, सुनिएगा, नंबर वन, सभी को पता है कि पॉलिटिकल पार्टी का जो पहला काम होता है वो काम होता है बेटा इलेक्शन में पार्टिसिपेट करना। हर पॉलिटिकल पार्टी जो चाहती है कि वो क्या करे, इलेक्शन के अंदर क्या करे, पार्टिसिपेट करे। तो पहला काम जो है पॉलिटिकल पार्टी का क्या होता है, चुनावों में भागीदारी करना। दूसरा, पॉलिटिकल पार्टी जो होती है वो क्या करती है, अलग अलग पॉलिसीज, अलग अलग प्रोग्राम, नीतियाँ बनाती है नई नई, और वो वोटर जो होते हैं उन्हें जिसकी नीति है, जिसका वादा है, जिसकी बातें पसंद आती है उसे क्या कर लेते हैं, इलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो जो पॉलिटिकल पार्टीज है वो क्या करती है, कंट्री के लिए लॉ बनाने में बहुत बड़ा जो है सहयोग करती है। कंट्री के लिए लॉ बनाने का जो काम है वो किसका होता है, पॉलिटिकल पार्टीज का होता है। पार्टी क्या करती है, सरकारें बनाती है, और वो पार्टी जो इलेक्शन को नहीं जीत पाती वो अपोजिशन का अर्थात विपक्ष का क्या करती है, रोल प्ले करती है। विपक्षी पार्टी जो है वो क्या हो जाती है, बन जाती है। और सरकार जो सत्ता में है उसकी जो पॉलिसीज है अगर वो गलत है तो सरकार को वो लगातार जनता की भलाई के लिए, जनता के हित में काम करने के लिए क्या है, प्रेरित करते रहते हैं। उसके बाद पार्टीज शेप पब्लिक ओपिनियन। एक पॉलिटिकल पार्टी के जो मेंबर होते हैं वो पूरे भारत में हर जगह फैले हुए होते हैं। वो हमेशा इस बात पे गौर रखते हैं, इस बात को देखते हैं कि लोग क्या चाहते हैं। तो जो लोग चाहते हैं उस बात को वो इकट्ठा करते हैं और आने वाले जो चुनाव होते हैं उनमें जो लोगों की इच्छाएँ हैं, लोगों की जो मांगे हैं, उन्हें वो नीतियाँ बना के, प्रोग्राम बना के, वादे बना के जो लोगों के सामने पेश करते हैं। अगर मुझे किसी बड़े नेता के पास या किसी बड़े सरकारी कर्मचारी के पास या किसी ऑफिस में जाना पड़े तो शायद मुझे इतना नहीं पता, लेकिन एक पॉलिटिकल पार्टी जो होती है उसके जो बंदे होते हैं, उसके जो लोग होते हैं, वो एक्टिव रहते हैं इन चीजों में। तो वो हमेशा ये जो सरकार की जितनी भी स्कीम्स हैं, जो भी योजनाएँ हैं, वो लोगों को क्या करते हैं, बताते हैं। तो हेल्प करते हैं लोगों को पब्लिक मशीनरी को क्या करने में, एक्सेस करने में। उसके बाद एक पॉलिटिकल पार्टी की जरूरत क्यों है?
एक पॉलिटिकल पार्टी की ज़रूरत क्यों है? एक बड़ा सिंपल सी बात है। अगर एक आदमी जो किसी पॉलिटिकल पार्टी का नहीं है, वो चुनाव में खड़ा हो जाता है और वो ढंग से काम करता है, जनता की भलाई के लिए कोई काम करता है या नहीं करता है तो वो जवाबदेह नहीं होगा। लेकिन पॉलिटिकल पार्टी में क्या है, अगर बीजेपी का एक बंदा या कांग्रेस का या किसी भी एक्सवाइजेड पार्टी का इलेक्शन में खड़ा है या वो जीत जाता है तो अगर वो गलत काम करता है तो उसे पार्टी को जवाब देना पड़ेगा। पूरी पार्टी जो है क्या हो जाती है, रिस्पॉन्सिबल हो जाती है। तो इस वजह से क्या है कि पॉलिटिकल पार्टी की ज़रूरत हमें क्यों है, सुनिएगा। हमें पॉलिटिकल पार्टी की ज़रूरत है क्योंकि वो सारे फ़ंक्शंस करती हैं जो हमने पीछे पढ़े हम लोगों ने। इसके अलावा पॉलिटिकल पार्टी क्या करती है, लोगों के व्यूज़ को क्या करती है, रिप्रेजेंट करती है। जितने भी लोगों के व्यूज़ हैं उन व्यूज़ को रिप्रेजेंट कौन करती है, एक पॉलिटिकल पार्टी करती है। उनके रिप्रेजेंटेटिव जो होते हैं वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं उस गवर्नमेंट में जो बनी है, और वो एक मैकेनिज्म की तरह काम करते हैं जो गवर्नमेंट को क्या करते हैं, सपोर्ट करते हैं। और वो वोटर जो सरकार से जुड़ना चाहते हैं, जो सरकार से जुड़े हुए हैं, उनके बीच की जो चेन का काम है ये पॉलिटिकल पार्टी करती है। इसलिए हमें एक पॉलिटिकल पार्टी की बहुत ज्यादा क्या होती है, जरूरत होती है, ताकि हम लोग इनडायरेक्टली क्या कर सके, अपने व्यूज को फॉरवर्ड कर सके, अपने व्यूज को आगे ला सके। तो अगला सवाल उठता है कि किसी भी देश में कितनी जो है वो पॉलिटिकल पार्टियाँ होनी चाहिए। अगर हम बात करें कि पॉलिटिकल पार्टी कितनी होनी चाहिए, तो यहाँ पे सुनिएगा आप लोग, पूरी दुनिया की अगर हम लोग बात करें, सुनिए ध्यान से, हमारे भारत के अंदर कोई भी जो है पॉलिटिकल पार्टी बना सकता है। अभी जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है उसके पास लगभग 750 पार्टियाँ क्या थी, रजिस्टर थी, लेकिन ये सारी जो पार्टियाँ हैं वो सारी इलेक्शन के अंदर क्या नहीं करती है, पार्टिसिपेट नहीं करती है। सो सवाल ये उठता है कि कितने पार्टी सिस्टम, अगर आपका जो क्वेश्चन की बात करें तो आपका क्वेश्चन बनता है कि जो पार्टी सिस्टम है दुनिया में कितने टाइप के पार्टी सिस्टम जो है बेटा मिलते हैं। तो आप कहोगे कि सर तीन पार्टी सिस्टम है दुनिया में। नंबर वन, जहाँ एक ही पार्टी होती है पूरे देश में, वन पार्टी सिस्टम। जहाँ एक देश में दो पार्टियाँ होती है वो टू पार्टी सिस्टम, और जिन देशों में एक या दो से ज्यादा पार्टियाँ होती हैं वो कहलाएगा मल्टी पार्टी सिस्टम। अगर हम लोग बात करें डेमोक्रेसी की, अगर किसी भी देश में एक ही पॉलिटिकल पार्टी है तो एक ही पॉलिसी, एक ही व्यू जो है वो हमेशा चलेगा, तो ये डेमोक्रेटिक वे नहीं है। यूएस और अमेरिका जहाँ पे दो पार्टी सिस्टम है, पार्टियाँ और भी होती हैं छोटी मोटी, लेकिन जो चांसेस रहते हैं जीतने के वो सिर्फ दो ही पार्टी के रहते हैं, तो यहाँ पे टू पार्टी सिस्टम है। और इंडिया जैसी कंट्री मल्टी पार्टी सिस्टम है। अब इनमें से आपसे पूछ लेते हैं कि बेस्ट सिस्टम कौन सा है, तो सभी पार्टी सिस्टम जो होते हैं अपने अपने हिसाब से काम करते हैं। भारत जैसा देश जहाँ अलग अलग धर्मों के, जातियों के लोग रहते हैं, अगर यहाँ वन पार्टी या टू पार्टी सिस्टम हो तो शायद वो सरवाइव नहीं कर सकता था, क्योंकि हमारे यहाँ सभी को जो है वो इक्वल मौका मिलता है। अपनी पार्टी लोग क्या कर सकते हैं, फॉर्म कर सकते हैं, अपने व्यूज को आगे ला सकते हैं। तो मल्टी पार्टी सिस्टम जो है वो लार्ज और डाइवर्स कंट्री इंडिया जैसी उनके लिए क्या है, उचित है।
एक अलायंस वर्ड लिखा है, जब कई पार्टियाँ मिल जाती है तो क्या कहलाता है वो? अलायंस कहलाता है बेटा। तो नेशनल पार्टी, उसके बाद दो टाइप की पार्टी, पॉलिटिकल पार्टीज़ के दो टाइप हैं, नेशनल पार्टी और स्टेट पार्टी। वो पार्टी जो नेशनल असेंबली लेवल के इलेक्शन पार्टिसिपेट करती है, इलेक्शन कमीशन ऑफ़ इंडिया के पास रजिस्टर होती है, वो नेशनल पार्टी। जो स्टेट लेवल के लेजिस्लेटिव असेंबली के विधानसभा के चुनावों में लड़ती है, वो कौन सी हो गई आपकी? राज्य पार्टी या क्षेत्रीय पार्टी इसको कहेंगे। तो हमारे भारत में क्राइटेरिया है, कोई भी पार्टी अगर एक नेशनल पार्टी बनना चाहती है तो उसे टोटल वोट का छह परसेंट या चार सीट कम से कम नेशनल पार्टी बनने के लिए क्राइटेरिया है, टोटल वोट का छह परसेंट या कम से कम चार सीट। और अगर स्टेट पार्टी की बात करें तो टोटल वोट का छह परसेंट और दो सीट, छह परसेंट और दो सीट लेना बहुत ज़रूरी है। तो कोई भी political party अगर इस क्राइटेरिया को पूरा कर देती है, क्वेश्चन बनता है कि एक स्टेट पार्टी बनने के लिए क्या क्राइटेरिया है, तो टोटल वोट जो पड़े हैं उनका छह परसेंट हो या कम से कम दो सीट जो है वो उस political party ने क्या की हो, जीती हो। अगर दो सीट जीत ली है तो political party रिकॉग्नाइज हो जाएगी एज अ स्टेट पार्टी, और अगर चार जीत ली है तो political party रिकॉग्नाइज हो जाएगी हमारे चुनाव आयोग के सामने एज अ राष्ट्रीय पार्टी या नेशनल पार्टी। तो हमारे भारत के अंदर बात करें, हालाँकि क्वेश्चन इतना नहीं बनेगा आपके, सात पार्टियों को जो है रजिस्टर किया गया हमारे भारत के अंदर। सबसे पहले आती है A I T C, all India Trinamool Congress जो है ये एक जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को बनी थी ये पार्टी, ममता बनर्जी ने इस पार्टी को बनाई थी। 2016 में ये पार्टी जो है वो नेशनल पार्टी का दर्जा ले लेती है। इसका सिंबल है फ्लावर और ग्रास। आप लोग नेट पे सर्च कीजिएगा, आपको मिलेंगे कि जो है ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस का निशान क्या है। और ये जो पार्टी है वो सेकुलरिज्म, आप लोग समझते हैं सेकुलरिज्म कि जहाँ सभी धर्म क्या हो बराबर हो, सेकुलरिज्म को जो है ये लेके political party चलती है। ब्लू करते हैं। उसके बाद वेस्ट बंगाल के अंदर 2011 से ये जो पार्टी है पावर के अंदर चल रही है। नेक्स्ट आती है आपकी बहुजन समाज पार्टी बीएसपी। निशान मुझे बताइएगा कमेंट करके इसका क्या है। 1984 के अंदर इस political party को फॉर्म किया गया था। काशी राम ने जो था इस पार्टी को फॉर्म किया था। बहुजन समाज पार्टी है और बेसिक जो है ये दलित, आदिवासी और ओबीसी जो है उनके लिए, जो समाज का पिछड़ा वर्ग है उनके लिए जो है ये पार्टी काम करती है। और ऑब्वियसली नाम से पता चल रहा है दलित और ऑप्रेस्ड पीपल जो है उन्हीं के हित में क्या करती है ये काम करती है। और फिलहाल मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, दिल्ली और पंजाब में जो पार्टी है वो काम कर रही है।
उसके बाद आती है आपकी भारतीय जनता पार्टी, बीजेपी, जिसे आप अच्छे से क्या करते हैं, जानते हैं। थोड़ा सा इसका इतिहास देखिए। बीजेपी पार्टी 1980 में बनी थी बेटा। श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने इस पार्टी को उन्नीस सौ इक्यावन में क्या किया था, बनाया था। उन्नीस सौ अस्सी में तैयार हुई थी, लेकिन इसका बेस जो था वो श्यामा प्रसाद मुखर्जी द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे, फिफ्टी वन में ही क्या हो चुका था, शुरू हो चुका था। लेकिन कांग्रेस का इतना दबदबा था नाइनटीन एटीज तक कि और पार्टियाँ कभी सामने आ ही नहीं पाई। और ये एक स्ट्रॉन्ग मॉडर्न इंडिया बनाना चाहती है, जो हमारे प्राचीन कल्चर को, मतलब हिंदुत्व का जो है वो नारा है। ये जो पार्टी है इसकी पॉलिसी है हिंदुत्व कि पूरे भारत के अंदर हिंदुत्व जो है वो सबसे आगे होना चाहिए। और पहले वेस्ट और अर्बन एरियाज में थी, लेकिन अब ये जो political party है वो पूरी तरीके से आपको पता है प्रेजेंट में जो मोदी जी की सरकार चल रही है वो भी किसकी है, बीजेपी पार्टी की है। उसके बाद आती है आपकी communist party of India CPI, जो मार्क्सवादी और लेनिज्म के जो लेनिन थे, रशिया की जो पार्टी थी, यूएसएसआर ने जो फॉर्म की थी उसके बेस पे चलती है। और ये चाहती है कि कम्युनिस्ट सिस्टम जो है वो आना चाहिए। और ये पार्टी 1925 के अंदर फॉर्म की गई थी। और केरला, वेस्ट बंगाल, पंजाब, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, बल्कि लगभग हमारे हर स्टेट में क्या करती है पार्टी जो है इलेक्शन में पार्टिसिपेट करती है। उसके बाद आती है communist party of India Marxist CPIM जिसको बोलते हैं। 1964 के अंदर इस पार्टी को जो था फॉर्म किया गया था। ये भी मार्क्सवादी विचारों की है, सोशलिज्म सेकुलरिज्म को सपोर्ट करती है और डेमोक्रेटिक इलेक्शन के क्या है ये फेवर में है। वेस्ट बंगाल, केरला, त्रिपुरा, ये जो इलाके हैं यहाँ पे जो ये पार्टी क्या कर रही है प्रेजेंट में काम कर रही है। उसके बाद इंडियन नेशनल कांग्रेस, इस पार्टी को आप अच्छे से जानते हैं, इसे कांग्रेस पार्टी भी कहते हैं। हाथ इसका जो है निशान है। 1885 में इस पार्टी को फॉर्म किया गया था। कितनी बार ये पार्टी टूटी, जितनी भी पॉलिटिकल पार्टियाँ हमारे भारत में अब आपको देखने को मिलती हैं वो सारी की सारी पॉलिटिकल पार्टियाँ जो थी वो इसी पार्टी से क्या है निकली हुई मानी जाती है। और ये जो पार्टी है वो सेक्युलरिज्म और वीकर सेक्शन के लिए क्या करती है, स्पेशल काम करती है। इसके जो फेमस नेताजी श्रीमती इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, जवाहरलाल नेहरू, इन लोगों के नाम आप लोगों ने सुने ही होंगे। तो उसके बाद एक नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी एनसीपी है, 1999 में फॉर्म हुई थी, कांग्रेस पार्टी से ही निकल के, और गांधीयन फिलोसफी को लेके चलती है। मणिपुर, महाराष्ट्र, असम में ये जो पार्टी है काम कर रही है। ये सात पार्टियाँ, आपको इनका नाम पता होना चाहिए, बाकी इनसे जो क्वेश्चन इतना एग्जाम के अंदर नहीं बनता। अब अगला जो मेन क्वेश्चन बनता है आपके एग्जाम के लिए कि political party जो है वो कौन-कौन से चैलेंजेस को फेस कर रही हैं, वो कौन-कौन से चैलेंजेस जो है पॉलिटिकल पार्टीज को फेस करने पड़ते हैं। तो सबसे पहला चैलेंज आता है, मैं आपको अच्छे से बताऊँगा ये, Lack of internal democracy within party, कि जो पॉलिटिकल पार्टियाँ होती है इनको चैलेंज जो सबसे बड़ा है कि इनमें खुद में ही डेमोक्रेसी नहीं है, ना तो इनमें कोई रजिस्टर रखना, और जो छोटे मेंबर होते हैं उनको तो यही नहीं पता कि क्या मीटिंग हो रही है, कौन नेता है, क्या है, बस वो अंधाधुंध बेचारे लगे पड़े हैं सेवा करने में पार्टी की। सेकंड, डायनेस्टिक सक्सेशन, इसे कहते हैं वंशवाद। हमारी आज जो पॉलिटिकल पार्टी है, मोस्टली जो पॉलिटिकल पार्टी है वो वंशवाद का चैनल जो चैलेंज है वो बड़ा फेस कर रही है। सपोज कांग्रेस पार्टी से लेके चलते हैं, इसे एक ही परिवार चलाता आया है। हरियाणा में बात करें हम लोग, इंडियन नेशनल लोकदल है, वो भी जो है एक ही चौटाला परिवार जो है उसको चलाता आया है। तो बाकी लोगों को मौका ही नहीं मिलता क्या करने का, आगे सामने आने का, नाम करने का। जो फैमिली मेंबर्स होते हैं उन्हीं के पास बड़ी बड़ी पोस्ट रहती है, बाकी के पास आती नहीं है। अगला जो चैलेंज आता है वो role of money and muscle power का आता है कि जो पॉलिटिकल पार्टियाँ हैं, जो बड़े बड़े पैसे वाले लोग हैं, क्रिमिनल बैकग्राउंड के लोग हैं, वो पॉलिटिकल पार्टीज को फंड करते हैं ताकि अगर इनकी सरकार बनती है तो भविष्य में क्या करे, ये इन्हीं लोगों के फेवर में जो है काम करे, इन्हीं लोगों के लिए काम करे। इस वजह से मनी और मसल पावर का जो बहुत ज्यादा क्या रहता है, रोल रहता है, और इलेक्शन जीतने के लिए इनका सपोर्ट जो है पॉलिटिकल पार्टी जरूर लेती है। लास्ट आता है मीनिंगफुल चॉइस। हर पॉलिटिकल पार्टी की पॉलिसी एक जैसी लग रही है, वो आया बिजली लाएँगे, दूसरी पार्टी आई बिजली लाएँगे, हर कोई एक ही बात कह रहा है। ऑर्डिनरी वोटर जो होता है बेचारा समझ ही नहीं पाता कि इनमें से किस पार्टी को क्या करे, वो चूज करे। तो ये जो है चार चैलेंज जो है वो पॉलिटिकल पार्टी को फेस करने पड़ते हैं। और इस क्वेश्चन को जहाँ तक मेरा मानना है हंड्रेड परसेंट ये जो क्वेश्चन है आपसे एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। सो उसके बाद आता है कि अगर ये चैलेंज है तो पार्टीज को हम रिफॉर्म कैसे करें, बदलाव कैसे लाएँ। आप उन्हीं चार पॉइंट को दोबारा लिख सकते हो तो अभी आपका आंसर बन जाता है कि there should be lack no lack of internal democracy, there should be democracy, there should be no dynastic succession, there should be no role of money and muscle power, political party should offer meaningful choice. लेकिन इसके अलावा हमारे संविधान ने कुछ जो है, हमारी गवर्नमेंट ने, कोर्ट ने कुछ मेथड्स यूज किए। पहले एमपी एमएलए क्या करते थे, इलेक्शन जीतने के बाद पार्टी को बदल लिया करते थे। तो एंटी डिफेक्शन लॉ जो है हमारी गवर्नमेंट ने क्या कर दिया है, पास कर दिया है। एंटी डिफेक्शन लॉ का मतलब है कि अब कोई भी जो है पार्टी नहीं बदल सकता एक बार इलेक्शन जीतने के बाद। उसके बाद हर जो बंदा इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर रहा है उसको एक एफिडेविट देना पड़ेगा, सारी डिटेल उसको बतानी पड़ेगी, ताकि उसके खिलाफ कोई भी केस अगर पेंडिंग है या कोई भी उसका बैकग्राउंड है जो अच्छे से क्या हो जाए, क्लियर हो जाए। इसके अलावा छोटे मोटे कुछ और भी रिफॉर्म्स है कि सरकार जो है उसे कम से कम क्या होना चाहिए, पार्टीज को फंड देना चाहिए ताकि जो बड़े बड़े लोग हैं वो उन पे डिपेंड ना रहे। पार्टी जो होती है फिक्स कर ले कि मिनिमम नंबर ऑफ़ टिकट आप जो है उन कैंडिडेट को भी दोगे जो विमेन कैंडिडेट हैं, क्योंकि विमेन का जो पार्टिसिपेशन है हमारे जो गवर्नमेंट है उसके अंदर बहुत ज़्यादा क्या है, कम है। तो सिंपल लैंग्वेज में इससे बाहर 100 परसेंट मैं गारंटी लेता हूँ कोई भी क्वेश्चन जो है आपका नहीं बनने वाला कि पॉलिटिकल पार्टीज़ के फ़ंक्शंस क्या है, पॉलिटिकल पार्टीज़ को चैलेंजेस क्या है, कितने पार्टी सिस्टम जो है वो हमारे इंडिया में है। ये जो चैप्टर है यहाँ क्या हो जाता है आपका क्लियर हो जाता है। छोटा सा जो था आपका चैप्टर था। सो स्क्रीन पे दिख रहा है आप लोगों को कि अगर आप लोगों को ये लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं, हमारे इंग्लिश के भी लेक्चर चल रहे हैं, एनडीए एयरफोर्सेस की क्लासेस भी चल रही है हमारी। अगर आप एग्ज़ाम हट को सब्सक्राइब करते हैं तो आपको वो बड़ी लेवल की कोचिंग्स जो आप बाहर से इतने महँगे पैसों में लेंगे वो आपको बिल्कुल यहाँ मिलेगी, आपके लिए मिलेगी, फ्री मिलेगी। बस आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है और हमें मोटिवेट करना है कि हम आपके लिए और भी ज़्यादा क्या करें, अच्छा करें। सो हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत।